Hello everyone, welcome back to CrackGradeB. So this is medieval history part 2. इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा है मिडिवल हिस्ट्री में कि मिडिवल हिस्ट्री कब से कब तक स्टार्ट हुई, कब से कब तक रही है, 600 से लेकर 1200 सीई तक रही है। उसके बाद हमने बहुत सारे डायनेस्टीज़ के बारे में पढ़ा, चौहान डायनेस्टीज़ के बारे में पढ़ा। मैं बात करूँ सबसे पहले हमने तोमर डायनेस्टी जिसके फाउंडर थे अनंगपाल, उसके बाद हमने कछवाहा डायनेस्टी, फिर हमने राजपूत्स ऑफ दिल्ली एंड अजमेर, उसके बाद फिर हमने उलेमाज और सुल्तान के बीच का रिलेशनशिप देखा था कि जो उलेमाज थे वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपके सोशल, इकोनॉमिक, रिलीजन जितने भी सारे, अ, डिसीजन होते थे सुल्तान्स के, वो क्या करते थे, उसको इफेक्ट करते थे। फिर हमने दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ा था। आपकी 5 डायनेस्टीज़ रही हैं दिल्ली सल्तनत की। मैं बात करूँ मामलूक, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोधी। ओके, इनमें से हमने फेमस फेमस जो इंपॉर्टेंट रूलर्स थे सबके बारे में बात करी। अगर मैं स्टार्टिंग से बात करूँ आपकी मामलूक डायनेस्टी, तो सबसे पहले सो कुतुबुद्दीन, अ, ऐबक ने स्टार्ट किया था, फाउंडर रहे हैं आपके मामलूक डायनेस्टी के। उसके बाद अल्तमश आए थे, उसके बाद उनकी बेटी रजिया सुल्तान, फिर आए आपके बलबन। फिर आपके खिलजी डायनेस्टी में हमने जलालुद्दीन अलाउद्दीन खिलजी के बारे में पढ़ा। फिर हमने तुगलक डायनेस्टी में मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक के बारे में पढ़ा। और फिर उसके बाद आई लोधी, अ, सैयद डायनेस्टी। सैयद डायनेस्टी जो है आपकी खिज्र खान ने स्टार्ट की थी। उसके बाद आपकी लोधी डायनेस्टी आई, सिकंदर लोधी और इब्राहिम लोधी। इब्राहिम लोधी को बाबर ने बैटल ऑफ पानीपत 1526 में, अ, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में हरा दिया था। उसके बाद से आपकी जो है वो डायनेस्टी खत्म हो गई थी। उसके बाद मुगल एम्पायर ने अपने जो कदम थे इंडिया में रखे थे। ओके, तो आज उसके बाद फिर हमने विजयनगर एम्पायर ही पढ़ा था। विजयनगर एम्पायर जो आपका 1336 से लेकर 1646 के बीच में रहा है। और मैंने बताया था साउथ में विजयनगर के साथ साथ बहामनी जो था किंगडम वो भी जो था, अ, चल रहा था। तो आज हम करेंगे बहामनी किंगडम के बारे में। तो बहामनी किंगडम देखते हैं सबसे पहले क्या है। तो बहामनी किंगडम, बहामनी किंगडम जो है आपका 1347 से 1525 तक इस किंगडम ने रूल किया है साउथ में। ओके, ये जो बहामनी सल्तनत रही है ये सुन्नी मुस्लिम एम्पायर रहा है। दक्कन में, दक्कन प्लेट्यू में इन्होंने रूल किया है। बहामनी सल्तनत जो है 1347 में जो थी पावर में आई, जब किसने रिबेल किया, इस्माइल मुख ने। और इस्माइल मुख को एब्डिगेट करके जफ़र खान को वहाँ पे राजगद्दी पर बिठाया गया। ओके, और जफ़र खान ही जिनको हसन गंगू भी कहते हैं, इन्होंने ही नींव रखी किसकी, बहामनी किंगडम की। ओके, अब आगे देखते हैं। तो जैसे जाफ़र खान या फिर मैं बात करूं हसन गंगू, यही हैं आपके फाउंडर जो है बहामनी किंगडम के। इन्होंने, इनके जो नोबल्स थे बहामनी किंगडम के, वो दो कैटेगरीज में डिवाइडेड थे। मैं बात करूं अफाकीज, मैं बात करूं डकनीज। ठीक है, ये जो आपके अलाउद्दीन हसन बहामन शाह या फिर आपके जफ़र खान या हसन गंगू, इन्हीं का नाम है क्या, अलाउद्दीन हसन बहामन शाह। ओके, इन्होंने मोहम्मद बिन तुगलक के अगेंस्ट भी रिवॉल्ट किया था। ओके, इन 1347 में।
आगे देखेंगे इसमें पहले इनकी कैपिटल थी गुलबर्ग, उसके बाद शिफ्ट कर दी थी लेटर ऑन आपके बीदर में। किसने, किस किंग ने शिफ्ट की थी, किस सुल्तान ने, तो अहमद शाह वाली ने ये जो थी कैपिटल शिफ्ट की थी। ओके, अगर मैं बात करूं आपके किंगडम की, बहामनी सल्तनत जो थी कहाँ से कहाँ तक फैली हुई थी किंगडम, तो मैं बात करूँ नॉर्थ से साउथ, तो नॉर्थ से साउथ जो किंगडम स्ट्रेच थी वेन गंगा नदी से लेकर कृष्णा रिवर तक, और मैं बात करूँ ईस्ट टू वेस्ट तो भुवनगिर से लेकर दौलताबाद, यहाँ तक ये किंगडम जो थी स्ट्रेच थी, फैली हुई थी ये किंगडम बहामनी। ये जो बहामनी आपकी किंगडम है ये 14 बहामनी बहामन सुल्तान्स में डिवाइडेड थी और ये कंटिन्यूसली डेक्कन पे कंट्रोल किए हुए थे, किसके साथ साथ, विजयनगर एम्पायर के साथ साथ। ओके, बहामनी जो एम्पायर है वो अपने ज़ेनिथ पे पहुंचे, सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल एरा में पहुंचे at the time of Mahmud Gawan. ये जो थे मिनिस्टर थे, ओके, इनके टाइम पीरियड पे बहामनी किंगडम सबसे मोस्ट सक्सेसफुल एरा में पहुंचे। और कलीमुल्ला जो थे ये लास्ट किंग थे बहामनी एम्पायर के। अब मैं बात करूं महमूद गवान की, तो ये ईरानियन थे, he was Iranian by birth and was a trader and was granted title of Malik ul Tujar by Humayun Shah. तो हुमायूं शाह ने इनको टाइटल दिया था, क्या टाइटल दिया था, Malik ul Tujar, okay, chief of merchants. फिर मैं बात करूं कि बहामनी किंगडम एट प्रोविंसेस में डिवाइडेड थी। क्वेश्चन may be asked in HCS कि कितने प्रोविंस में डिवाइडेड थी, मे बी सेंटेंस में, क्योंकि अब कॉन्सेप्चुअल की तरफ भी बहुत बढ़ रहा है HCS, तो एट प्रोविंसेस में डिवाइडेड थी। हर प्रोविंसेस को तरफ कहा जाता था और उस तरफ को जो गवर्न करता था उसको कहा जाता था तरफदार, और जो सैलरी होती थी कैश में भी पे करते थे और उनको जागीर भी असाइन करते थे। ओके, अब मैं बात करूं बहामनी किंगडम जो था ये आपके जफर महमूद गवान, इनको 1481 में एग्जीक्यूट किया किन्होंने, मोहम्मद शाह ने। ओके, और फिर ये जो आपकी बहामनी किंगडम है, जब किसने आ, मतलब गवान जो थे महमूद गवान को एग्जीक्यूट किया महमूद शाह ने, मोहम्मद शाह ने 1481 में, उसके बाद बहामनी किंगडम जो है डिसइंटीग्रेट हो गया फाइव किंगडम्स में। जैसे आपका विजयनगर एम्पायर था, सलुआ, तुलुवु, ओके, सल, सलुआ, तुलुवु और उसके साथ साथ आपका अराविडु, ठीक है। तो यहाँ पे आपके ये जो बहामनी किंगडम है पांच किंगडम में डिवाइड हो गया। मैं बात करूं निज़ाम शाही ऑफ अहमदनगर 1490 से लेकर 1633 एडी, फाउंडर थे अहमद निज़ाम शाह। ओके, फिर इसको एनेक्स किया था शाहजहां ने 1633 में। निज़ाम शाही ऑफ अहमदनगर को इसके फाउंडर थे अहमद निज़ाम शाही, लेकिन इसको बाद में एनेक्स किया था शाहजहां ने 1633 में। फिर आपकी आदिल शाही की बात करूं, आदिल शाही ऑफ बीजापुर, ये यूसुफ आदिल शाह इसके फाउंडर रहे हैं। और गोलकुंडा जो है, सॉरी गोल गुंबज, ठीक है, ये मोहम्मद अली आदिल शाह ने बिल्ड किया है, फेमस है ये स्ट्रक्चर। 1687 में बीजापुर को एनेक्स किया औरंगजेब ने। बीजापुर को एनेक्स किया औरंगजेब, औरंगजेब ने, साथ साथ में गोलकुंडा को भी एनेक्स किया था 1687 में, किसने? औरंगजेब ने। कुतुब शाही ऑफ गोलकुंडा, इसके फाउंडर है आपके मोहम्मद कुली कुतुब शाही। ओके, यहाँ का गोलकुंडा फोर्ट बहुत ही फेमस रहा है और इसी को इस-, इन्होंने कैपिटल बनाया था। और हैदराबाद जो कि ओरिजिनली भाग्यनगर है, ये आपके मेहम-, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने ही इसकी नींव रखी थी। ओके, अब मैं बात करूंगी इमाद शाही ऑफ बेरार, इसके फाउंडर है फतुल्ला खान। फतुल्ला खान, ओके, या इमाद उल मुल्क, इनकी कैपिटल थी दौलताबाद और इसको बाद में एनेक्स कर लिया था जो अहमदनगर के रूलर थे। और ये जो इमाद शाही ऑफ बेरार है ये 1490 से लेकर 1574 एडी तक किंगडम रही है। फिर बात करेंगे बरीद शाही ऑफ बिदर, तो 1528 से 1619 एडी तक इन्होंने रूल किया है। अली बरी जो थे इसके फाउंडर थे और इसको बाद में एनेक्स कर लिया था आपके बीजापुर के रूलर्स ने। तो अभी हमने देखा विजयनगर और बहमनी किंगडम, ठीक है, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सदर्न india में यही दोनों एम्पायर थे। अब बात करेंगे इसके साथ साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है that is भक्ति और सूफी मूवमेंट। तो सबसे पहले मैं भक्ति मूवमेंट पढ़ाऊंगी, then मैं सूफी मूवमेंट की तरफ आऊंगी। तो भक्ति मूवमेंट, ओके, सो ये एक रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट रहा है जिसका एक ही, जिसने, जिसका एक ही एम रहा है कि गॉड की तरफ सिंगल डिवोशन हो। मतलब it was a religious reform movement during the medieval times which emphasized single-minded intense devotion to God. Okay, भक्ति मूवमेंट में बहुत सारे सेक्ट्स मैं बात करूं जुड़े हैं, जैसे वैष्णविज्म, शैविज्म, शक्तिज्म और स्मार्टिज्म। ओके, इसके बाद ये आपकी जो भक्ति मूवमेंट है ये तमिलकम में ओरिजिनेट हुआ था सिक्स सेंचुरी के अराउंड। ओके, और इसमें दो, अ, जो है ग्रुप डिवाइडेड थे, एक तो वैष्णव अलवर, वैष्णव अलवर वो ग्रुप था जो लॉर्ड विष्णु, गॉड विष्णु के इनकारनेशंस की जो कि क्या करता था, पूजा करता था, और शैव नायनर जो लॉर्ड शिवा के डिवोटीज थे। ओके, भक्ति मूवमेंट जो था वो किस लिए प्रीच किया जा रहा था? कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट, क्योंकि क्या था कि ब्राह्मण्स का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस था और जितने भी वेदास कहें या जितने भी आपके, अ, उपनिषद वगैरह थे उनका कंट्रोल सिर्फ ब्राह्मण्स के ऊपर था क्योंकि वही पढ़ पाते थे। तो जितने भी और कम्युनिटी थी तो उनको ज़्यादा पता नहीं रहता था अबाउट कि कैसे भगवान से कैसे, अ, मिलते हैं, क्योंकि वो क्या करते थे ब्राह्मण्स मोस्ट ऑफ द कि लोगों को ठगते थे क्योंकि उनको ही पता था कि कैसे पूजा पाठ होती है या कैसे डिवोशन होता है। तो वही चीज़ें भक्ति मूवमेंट में जो था कास्ट सिस्टम हटाया गया और जो भी आपके उपनिषद वेदास वगैरह थे, जो जो उनमें इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई गई अबाउट गॉड, वो लोकल लैंग्वेज में पढ़ाई गई। ओके, तो ओरिजिन जो हुआ भक्ति मूवमेंट का वो वेदास में मिलता है। ओके, और सेवन सेंचुरी के अराउंड इसका क्या हुआ, डेवलपमेंट हुआ।
अब हम बात करेंगे इसमें आगे शैव नायनर्स और वैष्णवाइट्स अलवर। मैंने बताया था ये साउथ india में थे और लेटर ऑन ये पूरे india में फैल गए थे। ओके, प्रबंधाज कलेक्टिव सॉन्ग थे जो कि वैष्णविज्म जो, अ, सेक्ट था वो उनकी इमोशनल साइड को रिप्रेजेंट करता था। ओके, और आचार्याज जो थे इंटेलेक्चुअल साइड थी वैष्णविज्म की। तो ये पूछ सकते हैं प्रम-, Prabandhas are related to which of the following, Vaishnavism, Shaivism, Shaktism या नन ऑफ द अबव। तो आपको बताना है it is, uh, related to Vaishnavism. अब रीजन क्या थे भक्ति मूवमेंट के स्प्रेड होने के? एक तो इस्लाम का बहुत एक्सपेंशन हो रहा था, ओके, अ, बहुत ज़्यादा कन्वर्जन बहुत ज़्यादा था, जो हिंदूज थे काफ़ी कन्वर्ट हो रहे थे किसमें, इस्लाम में। एक तो रीज़न ये था भक्ति मूवमेंट का। दूसरा impact of Sufi sects, Sufi sects का भी इम्पैक्ट था, सूफी मूवमेंट भी चल रहा था। ओके, अराइवल था ग्रेट रिफॉर्मर्स का, और साथ में वैष्णविज्म और आइडियोलॉजी जो थी शैविज्म की उसका भी इम्पैक्ट पड़ रहा था। तो इसलिए भक्ति मूवमेंट ये जो है स्ट-, अ, स्प्रेड होना शुरू हुआ। अब दो पार्ट में डिवाइडेड थे, मैंने बताया था नाइनर्स और अलवर्स। ओके, तो जो लॉर्ड शिवा के डिवोटी हैं या उनके अवतार को मानते हैं लॉर्ड शिवा के, वो है आपके नाइनर्स। अलवर्स कौन है? जो लॉर्ड शिवा, सॉरी लॉर्ड विष्णु, उनके अवतार्स और उनके इनकारनेशन को मानते हैं, वो है आपके अलवर्स। इधर बात करूं कि नाइनर्स कब आए, ये सिक्स से एट सेंचुरी के बीच में इसका ओरिजिनेशन हुआ इस ग्रुप का, और ये हुआ फिफ्थ से लेकर टेंथ सेंचुरी एडी तक। ओके, तिरुमुरई ये कंपाइलेशन है हिम्स का, ठीक है, जो जिनसे किनसे रिलेटेड है, लॉर्ड शिवा। और ये किस प्रीस्ट ने, अ, कंपाइल किया था, नंबी यांदार नाम्बी। और ये किसके प्रीस्ट थे, राजराज चोल वन, जिन्होंने बृहदेश्वरा टेम्पल बनाया। ओके, फिर मैं बात करूंगी हिम्स जो थे, अलवर की जो हिम्स थी उनको कंपाइल किया गया, उस बुक का नाम था दिव्य प्रबंधम। ओके, अब बैकग्राउंड जो था नाइनर्स का, वो सभी आपके, अ, बात करें ब्राह्मण्स, हरिजन, नोबल्स सभी थे, इधर भी अलवर्स में भी। ओके, इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स देखते हैं नाइनर के, तो जो इंपॉर्टेंट सेंट रहे हैं तो तिरु नीलकंठ, मेपुरल, विरालमिंड और एरी पथा। ओके, इधर इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है अलवर के, श्री अंदल, नमलवर, थिरुमा सई अलवर और कुला शेखरा अलवर। ओके, अलवर आपके लॉर्ड विष्णु, गॉड विष्णु को के डिवोटीज हैं। ओके, और ये जो श्री अंदल है ये तो काफ़ी फेमस रही हैं, इनके ऊपर काफ़ी क्वेश्चंस आए हैं, UPSC में भी काफ़ी बार क्वेश्चंस में पूछा गया इनके बारे में। ओके, तो अब बात करेंगे दो स्कूल बने आपके भक्ति, भक्ति मूवमेंट में, निर्गुण और सगुण। निर्गुण मतलब फॉर्मलेस, ओके, सगुण मतलब फॉर्म या कोई एट्रीब्यूट्स। तो आपके जो भगवान को तो मानते हैं लेकिन इनविजिबल या फॉर्मलेस भगवान को मानते हैं, without any attribute, that is nirguna group, Nirguna school. और सगुण स्कूल था जो भगवान को मानता था साथ साथ कोई फॉर्म में, किसी फॉर्म में एट्रीब्यूट्स में, जैसे आपकी मीराबाई कृष्णा जी को काफ़ी मानती थी, ठीक है, उनकी बहुत बड़ी डिवोटी रही हैं, ओके, तो ये सगुण स्कूल में आती है। ओके, पोएट्री जो थी निर्गुण भक्ति की, इसको बोलते थे जन शायरी, जनश्राई, सॉरी जनशराई। और जो पोएट्री थी सगुण की, इसको बोलते थे प्रेमा शायरी। अब मैं बात करूं एग्जाम्पल निर्गुण स्कूल में, जैसे गुरु नानक एक ओमकार बोलते थे, ठीक है, रविदास, कबीर, ये सब निर्गुण स्कूल में आते हैं। ओके, सगुण स्कूल में कौन-कौन आते हैं? तुलसीदास, सूरदास, मीराबाई, क्योंकि ये फॉर्म मानते थे, ओके, कि नहीं भगवान को, पर्टिकुलर भगवान को मानते थे, पर्टिकुलर गॉड के डिवोटी थे। ओके, ये दोनों में डिफरेंस है। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन है कि which among the following were the women Adiyar saint of South Indian Bhakti movement, तो कौन कौन से हैं? ओके, तो women Adiyar saint of South India Bhakti movement, तो इसमें आपके पास हैं कौन कौन से? कराईकल अमलियर, गोडा देवी, ईसाई नानियार, अक्का महादेवी और मनगयर कारसियर, ठीक है। तो ये आपके पांच डिवोटीज़ हैं, वुमेन डिवोटीज़ हैं, आपको अदियार सेंट से रिलेटेड बना, बताना है। ओके, अदियार में बात करूँ नायनर ग्रुप से, ठीक है, नायनर मतलब लॉर्ड शिवा, लॉर्ड शिवा के जो डिवोटीज़ हैं। ओके, सो इसमें से आपके एक तो आ जाएंगे कराईकल अमलियार, ओके, फिर इसमें आ जाएंगे आपकी इसग नानियार, कराईकल अमलियार, इसग नानियार और आपकी मंग्या कारसियर, ठीक है। ये आपके तीन वुमेन अडियार सेंट रही हैं, अ, भक्ति मूवमेंट की। तो मैं आपको बता दूं जितने भी नाइनर सेंट थे, 63 नाइनर सेंट्स थे आउट ऑफ 3, ठीक है, उनमें से 3 फीमेल नाइनर सेंट रही हैं, बहुत फेमस नाइनर, मैं बात कर रही हूँ लॉर्ड शिवा के डिवोटीज। ओके, तो इसमें आपकी फिफ्टीथ नाइनर थी, ट्वेंटी फोर्थ नाइनर और साथ में सिक्सटी थर्ड नाइनर। इसे नानियार की बात करूं, कराईकल अमैयार की बात करूं मैं, और मंग्या करसियार की बात करूं, ये तीन फीमेल जो है, 3 फीमेल नाइनर सेंट रही। इनके बारे में देखते हैं वन बाय वन। कराईकल अमैयार, तो ये she was a Shiva's devotee and was one of the 3 women amongst the 63 Nayanars, ठीक है। इन, ये कहाँ बॉन्ड हुई थी? कराईकल साउथ इंडिया में बॉन्ड हुई थी। ओके, और इनके, इनका जो ओरिजिनल नेम था वो था पुनीतावती, और इनकी जो शादी हुई थी वो एक मर्चेंट से हुई थी जिनका नाम था परमादत्तन। ओके, परमादत्तन। फिर बात करेंगे इसे नानियार की, ईसाई नानियार की, ये नायनर सेंट थी। ओके, और इनके हस्बैंड का नाम था सदिया नायनर, ये भी एक नाइनर सेंट थे। ओके, और ये मदर थी सुंदरार की, जो कि मोस्ट प्रोमिनेंट नाइनर सेंट रहे। ओके, जिन्होंने बहुत सारी बाद में बुक्स लिखी हैं अबाउट नाइनर स्कूल के बारे में। ठीक है, अब बात करेंगे मंग्यार कर सियर। ठीक है, तो ये जो है 63 नाइनर में से एक फीमेल क्या रही हैं, वन ऑफ द फीमेल रही हैं नाइनर सेंट की। ठीक है, यानी कि शैवाइट सेंट। और इनका, इन्होंने हैगियोग्राफिक पोएम थी पेरिया पूर्णम, पेरिया पूर्णम। ओके, ये कंपाइल की थी शेखिजर ने, और साथ में तिरुथोंडर थोगई, तिरुथोंडर थोगई ये लिखी थी आपके पोएट सुंदरार ने। ओके, अभी इसक नानियार की मदर थी, ठीक है, सुंदरार, सॉरी सुंदरार की जो मदर रही है वो इसक नानियार रही है। ओके, अब बात करेंगे ये चोला प्रिंसेस थी मंग्यार कर सियार। ओके, चोला प्रिंसेस थी पजियाराही की। ओके, और इनका रियल नेम था आपका मानी, और इनकी शादी हुई थी पांड्यन डायनेस्टी के एक किंग से। ओके, जिन्होंने मदुरई में रूल किया। अब नायनर और अलवर सेंट के बारे में बता दिया मैंने। जो लॉर्ड गॉड शिवा को मानते हैं वो नायनर हैं, और जो गॉड विष्णु और उनके इनकारनेशन को मानते हैं वो कौन है, अलवर। ओके, अब बात करूँ नायनर जो हैं वो सिक्स से एट सेंचुरी एडी के बीच में रहे हैं, और आपके अलवर्स जो हैं लॉर्ड विष्णु के डिवोटीज फिफ्थ से टेंथ सेंचुरी एडी के बीच में रहे हैं। ओके, अब दो इंपॉर्टेंट आपकी वुमेन सेंट थी, एक तो गोडा देवी और अक्का महादेवी, ये भी इंपॉर्टेंट है। गोडा देवी, इनको बोला जाता था कि ये भूदेवी, साउथ में एक फीमेल गॉडेस है भूदेवी, उनका इनकारनेशन माना जाता था गोडा देवी को। तो अंदल भी कहते हैं इनको, अंदल, ठीक है। ये कोठई, नचियार और गोडा देवी, इनके तीनों नाम ये है। और ये एक वन ऑफ मतलब फीमेल सेंट रही हैं आपके अ, अलवर जो थे, ट्वेल्व अलवर मेन जो थे सेंट रहे हैं, उनमें से सिर्फ एक ही फीमेल थी, उनका नाम था अंदल गौडा देवी। ओके, और ये मैंने बताया जैसे गॉडेस भूदेवी का अवतार माना जाता है इनको। Okay, only female Alvar among the twelve Hindu poet saint of South India. Andal को दो क्रेडिट किया दिया जाता है, इन्होंने दो बहुत इंपॉर्टेंट तमिल वर्क लिखे हैं। वो कौन कौन से हैं? थिरुपवई, थिरुपवई और नचियार तिरुमोजी। ओके, और ये जो है इनकी जो हिम्स हैं वो रिसाइट की जाती है जब भी साउथ इंडिया में विंटर सीजन आता है, विंटर फेस्टिवल सीजन मार्गजी, तब ये जो वर्क है इनकी जो हिम्स है उनको रिसाइट किया जाता है। ओके, अब है अक्का महादेवी, ये फर्वेंट फॉलोवर थी शिवा की। ओके, थी तो ये नायनर, लेकिन ये साउथ कर्नाटका में ट्वेल्थ सेंचुरी के अराउंड आई। ओके, और इनको जो टाइटल मिला था अक्का, क्यों मिला था? अक्का मतलब होता है साउथ india में बड़ी बहन, ओल्डर सिस्टर। ओके, ट्वेल्थ सेंचुरी में रही है। इनके साथ साथ प्रभुदेवा, बासवना और साथ में मदीवाल्या। बासवना इंपॉर्टेंट है, ट्वेल्थ सेंचुरी के रिफॉर्मर रहे हैं, ठीक है, जो कि प्रेजेंट डे कर्नाटका में है। इन्होंने वीराशैवा मूवमेंट स्टार्ट किया था और इनके साथ साथ में अलामा प्रभु, अक्का महादेवी इनके क्या थे, कंपेनियंस थे। अब इनसे एक और क्वेश्चन है related, which statement are correct about Bhakti saint Namdev. तो नामदेव से रिलेटेड है क्वेश्चन, तो आप बताएंगे। फर्स्ट स्टेटमेंट है कि वर्शिप्ड विट्ठल ऑफ पंढारपुर, ये भगवान विट्ठल की पूजा करते थे। दूसरा, ये गुजरात से थे। तीसरा, ही वॉज सन ऑफ टेलर। और चौथा, ही रोट मैनी अभंगास। तो इसमें गुजरात से नहीं थे वो, वो थे महाराष्ट्र से, ठीक है। महाराष्ट्र में लॉर्ड विट्ठल को माना जाता है और ये लॉर्ड विष्णु या लॉर्ड कृष्णा के इनकारनेशन माने जाते हैं। ओके, बाकी सब चीज़ें करेक्ट है कि विट्ठल भगवान को मानते थे, पंढारपुर के, अ, जो थे टेलर के सन थे, ठीक है। और साथ में बहुत सारी अभंगाज लिखी हैं। अभंगाज आर लाइक, अ, आपके भजन्स, ओके, हिम्स। तो ये है इसमें नामदेव, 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 नामदियो, ठीक है, ये इनके बहुत सारे नाम हैं। और नारसी हिंगोली महाराष्ट्र रीजन में ये रहते थे, ओके। और मैंने जैसे बताया डिवोटी थे पंढारपुर लॉर्ड विट्ठल। लॉर्ड विट्ठल जो है लॉर्ड कृष्णा के इनकारनेशन माने जाते हैं। और जो सेंट नामदेव थे वो टेलर थे बाय प्रोफेशन और उनके फादर भी टेलर ही थे, ये भी सही है। नामदेव ने बहुत सारे अभंगास लिखे हैं, इनकी मराठी डिवोशनल हिम्स, ओके। फिर बात करेंगे, बहुत सारी वुमेन सेंट भी रही है, जैसे सखुबाई और इनकी family and the family of Chokha Mela, जो कि अनटचेबल महार कास्ट से बिलोंग करती थी, ओके। फिर बात करेंगे इसमें अब हम सूफी मूवमेंट की, ओके। तो भक्ति मूवमेंट तो चला हिंदुइज्म में, सूफी मूवमेंट चला है आपके इस्लाम में, ओके, इस्लाम में, क्योंकि इस्लाम जो है बहुत ही ऑर्थोडॉक्स जो है, अ, रिलीजन माना जाता था, माना जाता है, तो उसमें थोड़ा सा लिबरलिज्म लाने के लिए सूफी मूवमेंट चला है, ओके, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स रेगुलेशन है, तो यहाँ पे आपके सूफी मूवमेंट में थोड़ा सा लिबरलिज्म दिखाया गया। जैसे हम देखते हैं सूफीज़म एक मिस्टिकल फॉर्म है इस्लाम की। यहाँ पे क्या है कि हम भगवान को कैसे पा सकते हैं, भगवान गॉड अल्लाह, ठीक है, कैसे पा सकते हैं, ठीक है, और मेटेरियलिज्म को हटाकर सिर्फ भगवान के से क्या होना चाहिए, स्पिरिचुअल कनेक्शन होना चाहिए, ओके। तो आपके थर्टीन हंड्रेड एडी में आया साउथ india में, फिफ्टीन सेंचुरी के अराउंड, ओके, साउथ india में आया फिफ्टीन सेंचुरी के अराउंड, ओके। तो इसमें क्या है, फंडामेंटल क्या है सूफीज़म के, कि कैसे मैन एक ह्यूमन और भगवान का जो रिश्ता है वो कैसा है, कैसा होना चाहिए, और उनके बीच में जो रिलेशन वो क्या है, प्यार, ठीक है। अब हम बात करेंगे सूफी जो है वो, आ, उन लोगों को कहा जाता है जिनका दिल बहुत साफ होता है, ओके। इधर मुरीद, मुरीद मतलब डिसाइपल जो थे, मकमत मतलब बहुत सारी स्टेजेस होती थी, उनके थ्रू जाते थे, ठीक है, ताकि वो जो डिवाइन पावर है उससे मिल सके। तो जो मुरीद होते थे, जो भी सूफ़ी मूवमेंट के जो चाहते थे कि वो स्पिरिचुअल कनेक्शन बनाए भगवान से, ठीक है, या अल्लाह से, तो वो क्या बनते थे, मुरीद बनते थे। और उसके बाद जो स्टेजेस होती थी उनको मखमत कहते थे। ओके, यानी कि जो स्टेजेस होती थी। अब ट्वेल्थ सेंचुरी के अराउंड जो है उन्होंने सिलसिला भी बनाना शुरू किया। सिलसिला मतलब चेन एक तरह से, ओके, और अनब्रेकेबल चेन थी बिटवीन पीर एंड मुराद। पीर मतलब टीचर और मुरीद मतलब डिसाइपल। ओके, फीचर्स क्या थे आपके सूफी मूवमेंट के? तो ये बहुत सारे डिफरेंट सिलसिला ऑर्गेनाइज किए गए, ठीक है, और सूफी बिलीव करते थे कि भगवान का मिलन हो, ठीक है, और कौन कराएगा? आपके गुरु करवाएंगे, स्पिरिचुअल गुरु करवाएंगे। भगवान का और मनुष्य का मिलन कौन कराएंगे? गुरु, स्पिरिचुअल गुरु या पीर। सूफी पीर जो थे खनकाज में रहते थे, ठीक है, अपने डिसाइपल के साथ में। और खनक खनकाज जो है ये इंपॉर्टेंट सेंटर रहे हैं लर्निंग के, ठीक है। ये मदरसा से बिल्कुल डिफरेंट है क्योंकि थोड़ा सूफी मूवमेंट जो था लिबरल लिबरलिज्म उनमें थोड़ा ज़्यादा था। ओके, इसमें काफ़ी सारे म्यूजिकल कॉन्ग्रीगेशन या समा होते थे, ठीक है, जैसे कवाली वगैरह, वो सूफी मूवमेंट का ही एक हिस्सा है। ओके, इसी पीरियड के दौरान डेवलप हुई। अब बात करेंगे सूफी ऑर्डर, जैसे बाशारा और बेशारा। बाशारा, बाशारा वो लोग होते हैं जो इस्लाम को रिलीजियसली फॉलो करते हैं, डिलीजेंटली फॉलो करते हैं। ओके, और मैं बात करूँ बेशारा, तो बेशारा वो होते हैं जो थोड़ा लिबरलिज्म लाते हैं, ठीक है, मतलब हर चीज़ ऑर्थोडॉक्स तरीके से फॉलो नहीं करते। ओके, तो चिश्ती सिलसिला के बारे में बात करेंगे तो ये आपके ख्वाजा चिश्ती जो थे वो हैरत में एक जगह है, ठीक है, हैरत, वहाँ पे ये सिलसिला का जन्म हुआ। ओके, india में चिश्ती सिलसिला जो था ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने, मोइनुद्दीन चिश्ती ने इसकी नींव रखी। ओके, इनका he was born in one one four eight, sorry one one four two A D और india में आए one one nine two A D में, जब मोहम्मद गुरी ने आपके पृथ्वीराज चौहान को battle, second battle of Tarain में हरा दिया था। ओके, तो इन्होंने अजमेर को अपना मेन सेंटर रखा अपनी टीचिंग्स को स्प्रेड करने के लिए। ओके, शेख हमी हमीदुद्दीन ऑफ नागपुर और कुतुबदिया, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, ये कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी वही हैं जिनके लिए अल्तमश ने, इल्तुतमिश ने आपका कुतुब मीनार बनवाया था। ओके, ये इनके फेमस डिसाइपल रहे हैं किनके? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के। जैसे Sultan Iltutmish dedicated the Qutub Minar to this saint. Sheikh Fariduddin यानी कि बाबा फरीद ऑफ अजोदन, ये भी पॉपुलराइज थे। ओके, बाबा फरीद के जो मोस्ट फेमस डिसाइपल थे वो थे शेख निज़ामुद्दीन औलिया, शेख निज़ामुद्दीन औलिया।
और इन्होंने दिल्ली को फेमस या मैं कहूँ इम्पॉर्टेंट सेंटर बनाया बाबा फरीद ने। अब बात करेंगे नेक्स्ट सुहरावर्दी सिलसिला। ये सिलसिला आपके शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी ने बगदाद में फाउंड किया था। ओके, india में इसको स्टैब्लिश किया शेख बहाउद्दीन जकारिया ने। तो दोनों में डिफरेंस है। हाँ, स्टार्ट इनिशिएट जो किया था वो शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी ने किया था। india में जो स्टैब्लिश किया आपका सुहरावर्दी सिलसिला वो आपके शेख बहाउद्दीन जकरिया ने किया। ओके, इल्तुतमिश ये जो थे आपके शेख बहाउद्दीन जकरिया, ये इल्तुतमिश की साइड लेते थे, ठीक है। और सुहरावर्दी सिलसिला जो था वो कहाँ स्टैब्लिश था? पंजाब और सिंध में। ओके, अब मैं बात करूंगी नक्शबंदी सिलसिला की। नक्शबंदी सिलसिला, तो ये ऑर्डर स्टैब्लिश किया किसने? ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी ने। आपको पता चल जाएगा जो लास्ट में नाम होंगे उन्होंने ही, कौन है, ओरिजिनेटर है वही। ओके, और इसमें ही oppose interaction with Hindus और Shia and also for listening of समा। इन्होंने मना किया इस ऑर्डर में कि हम किसी भी हिंदूज या शिया से इंटरेक्ट नहीं करेंगे। ओके, दो आपके मुस्लिम्स जो है, इस्लाम जो है रिलीजन दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। वहाँ पे दो तरह के सेक्ट हैं आपके, सब कैटेगरीज हैं, एक तो सुन्नी और एक शिया। शिया वो हैं जो आपके मोहम्मद अली के जो थे, सॉरी मोहम्मद प्रॉफिट जो थे, उनके जो दामाद थे उनको मानते हैं कि उनके बाद उन्होंने अपनी जो टीचिंग्स थी उनको पास की थी, और जो उनको नहीं मानते हैं अली को वो सुन्नी कहलाते हैं। ओके, तो ये आपके अपोज करते थे इनको हिंदूज और शियाज को, और साथ में ही ट्राई टू हार्मोनाइज, उन्होंने आ, मतलब काफ़ी कोशिश की है जो मिस्टिसिज्म है और जो टीचिंग्स है इस्लाम की उनके बीच में उनको हार्मोनाइज करने की। ओके, अब है कादरी सिलसिला। कादरी सिलसिला ये आपके पंजाब में काफ़ी फेमस रहा है। शेख अब्दुल कादिर और उनके बेटे जो थे उन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया है, और वो किसके अंडर थे? अकबर के अंडर थे। Okay, Peer of this order supported the concept of वहदत उल वजूद, यानी कि यूनिटी ऑफ एग्जिस्टेंस। इस ऑर्डर को सब, इस कॉन्सेप्ट को सपोर्ट करते थे वहदत उल वजूद। तो ये किससे रिलेटेड है? कादरी सिलसिला से। ओके, और हाँ, इनके साथ साथ में मियाँ मीर जो थे, इनके फेमस सूफी थे इस ऑर्डर के, उनके जो फॉलोअर थे, डिसाइपल थे, वो मुग़ल प्रिंसेस जहानारा और उनके ब्रदर दारा थे। किनके? वो कादरी सिलसिला से बिलोंग करते थे। असेंशियल कैरेक्टरिस्टिक क्या है सूफीज़म की? समा। एक तो मैंने बताया था समा, जो स्पिरिचुअल डांस या म्यूजिक होता है ताकि कॉन्सेप्ट्स को स्प्रेड कर सकें। ओके, साथ में फना, लेकिन जो म्यूज़िक है वो अन इस्लामिक है। ओके, फना यानी कि जब स्पिरिचुअल मर्जर हो जाए किसी डिवोटी का गॉड के साथ, दैट इज़ फना। ओके, फिर मैं बात करूंगी इंसान कामिल, जो कि परफेक्ट ह्यूमन हो, जिसके अंदर सारी गुड वर्च्यूज हो। फिर जिक्र तौबा, मतलब बार बार भगवान को याद करना, ओके, ऑल द टाइम। वहादतुल वजूदी यानी कि वन गॉड, पूरे यूनिवर्स का एक भगवान, वन गॉड, चाहे उसको आप भगवान कह दें चाहे अल्लाह कह दें। ओके, ये कॉन्सेप्ट था, ये कुछ असेंशियल कैरेक्टरिस्टिक थे सूफीज्म के। अब मैं बात करूंगी importance of the Sufi movement. तो जैसे आपके भक्ति सेंट्स ने जो कास्ट सिस्टम था हिंदुइज्म में उसको ब्रेक किया, ऐसे ही सूफीज ने भी एक लिबरल आउटलुक चलाया इस्लाम के अंडर। ओके, तो वहादत उल वजूद ये कॉन्सेप्ट है सूफीज का, और इसको प्रमोट किया इब्न ए अराबी ने, इब्न ए अराबी। ओके, 1165 से 1240 के बीच में। अब क्वेश्चन है कि arrange the chronological order of Sufi saint. Okay, तो इसमें आपके सबसे पहले कौन आएंगे, ठीक है, तो शेख मोइनुद्दीन सिजी पहले, फिर उसके बाद इसमें आएंगे आपके बाबा फरीद, फिर निजामुद्दीन औलिया और लास्ट में नसीरुद्दीन चिराग। ओके, तो देखते हैं ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, इन्हीं को ही ख्वाजा मोइनुद्दीन शिजी भी कहा है। इनका नाम गरीब नवाज भी था और ये 1192 में इन्होंने स्टैब्लिश किया था चिश्ती ऑर्डर। ओके, ये कहा जाता कि ये डिसेंडेंट थे किसके, प्रॉफिट मोहम्मद के। ओके, सिस्तान में बॉर्न हुए थे, प्रेजेंट डे ईरान और अफगानिस्तान में है। मोइनुद्दीन मोहम्मद बिन साम, ये जो सॉरी ऑफ घोर, यानी कि मोहम्मद घुरी के बारे में बात करें, जब उन्होंने पृथ्वीराज चौहान को हराया था in the second battle of Tarain 1192 AD में, तब आपके ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो थे अजमेर में, उन्होंने अपनी प्रीचिंग स्टार्ट कर दी थी। ओके, इनके बहुत फेमस डिसाइपल रहे हैं, जैसे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भी बताया था मैंने आपको, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जिनके ऊपर कुतुब मीनार बनाई गई थी, अल्तमश इल्तुतमिश ने स्टार्ट की थी। ओके, फरीदुद्दीन फरीदुद्दीन गंज ए शखर, निज़ामुद्दीन औलिया किन के डिसाइपल हैं? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। नसीरुद्दीन चरग, ओके, और टॉम्ब है इनका अजमेर में, अजमेर शरीफ दरगाह से फेमस है, ये होलीएस्ट इस्लामिक साइट है। ओके, यहाँ पे हिंदूज और मुस्लिम दोनों ही जाते हैं। अब बात करेंगे सूफी सेंट चिश्ती ऑर्डर की, तो बाबा फरीद के बारे में बात करेंगे 1175 1265 सीई के टाइम पर। फरीद फरीद उद्दीन गंज ए शकर, ये फाउंडिंग फादर थे चिश्ती सूफी ऑर्डर के और ये सुन्नी मुस्लिम प्रीचर थे। ओके, फिर बात करेंगे निज़ामुद्दीन औलिया। ओके, निज़ामुद्दीन औलिया, तो आपको बताना है कौन से तुगलक डायनेस्टी के किंग से किंग के लिए निज़ामुद्दीन औलिया ने बोला था हुनूस दिल्ली दुरुस्त। आपको ये कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है, लिखना है, ओके। तो सैयद मोहम्मद निज़ामुद्दीन औलिया, हज़रत निज़ामुद्दीन भी कहते हैं, ओके। और महबूब इलाही मतलब बिलव्ड ऑफ गॉड, भगवान का बिलव्ड पर्सन, ठीक है, ये अल्लाह के बिलव्ड पर्सन, सुन्नी मुस्लिम स्कॉलर थे और सूफी सेंट थे। He believe the love of God implied a love for of humanity, ठीक है, मतलब ह्यूमैनिटी उनके लिए था कि अगर आप, अ, विश्वास करते हैं भगवान में तो ह्यूमैनिटी भी आपके अंदर ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है, लव ऑफ ह्यूमैनिटी। इधर है कि निज़ामुद्दीन औलिया जो थे बॉर्न हुए थे 1238 में बदायूं उत्तर प्रदेश में, ओके। ये डिसाइबल बन गए थे फरीदुद्दीन गंजशकर के, बाबा फरीद के। इन्होंने खनक यानी कि प्लेस ऑफ वर्शिप जहाँ पे सूफी रिचुअल्स होते हैं, जहाँ पे सूफी सेंट्स रहते हैं, ओके, इन्होंने वो बिल्ड कराया था। और इनके फेमस डिसाइपल थे शेख नसीरुद्दीन चिराग, साथ में दहलवी, सॉरी शेख नसीरुद्दीन चिराग दहलवी, साथ में अमीर खुसरो, ओके। नसीरुद्दीन चिराग ए दिल्ली, ये आपके सूफी सेंट रहे हैं, काफ़ी पॉपुलर ग्रेट सेंट रहे हैं हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया। और इसके बाद रोशन चिराग ए दिल्ली, ठीक है, इनका टाइटल ये भी था। और at the age of 40 वो अयोध्या को छोड़कर चले गए थे दिल्ली की तरफ, और जहाँ पे वो डिसाइपल बन गए इनके ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया के। मैं बात कर रही हूँ चिरागे दिल्ली की, ठीक है, नसीरुद्दीन चिरागे दिल्ली। अब है match the information given below with the respective Sufi saints, ठीक है। अब है बहा-, बहाउद्दीन ज़कारिया, मोइनुद्दीन चिश्ती, बंदे नवाज, गेसू दराज, साथ में नसीरुद्दीन चिराग। इसमें से हमें कौन-कौन से पता है? तो बहाउद्दीन ज़कारिया ये तो सुहरावर्दी ऑर्डर के फाउंडर हैं। मोइनुद्दीन चिश्ती ये कौन थे? अजमेर में इनकी दरगाह है। फिर बंदे नवाज गेसू दराज ये आपके गुलबर्ग के हैं। और अभी मैंने बात की थी नसीरुद्दीन चिराग की, ये दिल्ली चले गए थे, तो इनसे रिलेटेड ये हैं सूफी सेंट्स और उनसे रिलेटेड प्लेस या चीज़ें, ओके। अ, बहाउद्दीन ज़कारिया सुन्नी थे, मुस्लिम स्कॉलर सेंट थे, <clears throat> ओके। सुहरावर्दी ऑर्डर इन्होंने स्टैब्लिश किया था, ओके, पंजाब और मुल्तान में। <clears throat> शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी जो थे इन्होंने, अ, सिलसिला, ये जो सिलसिला था इन्होंने बगदाद में इसकी नींव रखी थी, और बहाउद्दीन ज़कारिया ने इंडिया में स्टैब्लिश की, ओके। इनको, अ, जो थे अबू हफ्स उमर उल सुहरावर्दी, इन्होंने भी काफ़ी इनको क्या किया, हेल्प किया इस ऑर्डर को आगे फैलाने का, ठीक है। मोइनुद्दीन चिश्ती जिनको गरीब नवाज भी कहते हैं, ये पर्शियन सुन्नी मुस्लिम थे, ओके, फिलोसफर थे, ओके, अर्ली थर्टीन सेंचुरी में थे। और ये फेमस चिश्ती सेंट थे। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो थे अजमेर में प्रीच करते थे आफ्टर मोहम्मद बिन सम ऑफ घूर। मैंने बताया था पृथ्वीराज चौहान ने, पृथ्वी, अ, अ, सॉरी, मोहम्मद बि-, अ, मोहम्मद घुरी ने पृथ्वीराज चौहान को बैटल ऑफ तरेन में, सेकंड बैटल ऑफ तरेन में हरा दिया था। फर्स्ट बैटल ऑफ तरेन में मोहम्मद घुरी हार गए थे। ओके, तो जैसे आपके मोहम्मद बिन तुगलक है, शेरशाह सूरी, अकबर, जहांगीर, शाहजहाँ, ओके, दारा शिकोह, औरंगजेब, ये सब इनकी श्राइन पे विजिट करते थे अजमेर में। ओके, तारीख ऑर्डर है। ओके, अ, इसमें इनके जो फेमस डिसाइपल रहे हैं वो निज़ामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो भी रहे हैं। ओके, और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के इमीडिएट स्टूडेंट थे आपके कुतुबुद्दीन बख्तियार का-, काकी। इनसे रिलेटेड एक और क्वेश्चन है। ओके, तो आपको सूफी सेंट्स भी पता होने चाहिए। ओके, तो हो सकता है सर भक्ति मूवमेंट से क्वेश्चन पूछ लिया जाए, क्योंकि सूफी सेंट्स तो मैंने कवर करा दिया, इनसे रिलेटेड कुछ भी इन्फॉर्मेशन अगर होगी तो मैंने आपको बता दी। ओके, मैच करना है विद कॉलम वन कॉलम टू, तो निज़ामुद्दीन औलिया। ओके, फिर मैं बात करूँगी इसमें, अ, बायजीद अंसारी, शाह मोहम्मद खौसे और नूरुद्दीन नूरानी। तो जो इसका आंसर है वो है हाँ निज़ामुद्दीन औलिया स्पिरिचुअल परसेप्टर थे अमीर खुसरो के। ओके, बायजीद अंसारी आपके जो थे, अ, फाउंडर ऑफ रोशनिया ऑर्डर, ठीक है। और इसमें मोहम्मद हुसैन यह Tansen spiritual and music preceptor, और नूरुद्दीन नूरानी यह फाउंडर थे ऋषि ऑर्डर के, और निज़ामुद्दीन औलिया स्पिरिचुअल परसेप्टर थे अमीर खुसरो के। ओके, क्योंकि अमीर खुसरो इन्हीं के क्या थे, शिष्य या डिसाइपल थे। निज़ामुद्दीन औलिया के बारे में बता दिया मैंने। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट बायजीद अंसारी के बारे में। ओके, तो ये अफगान वॉरियर थे, पोएट थे, रेवोल्यूशनरी लीडर थे। ओके, उन्होंने बहुत सारे पाश्तो लिखे हैं पर्शियन में, हिंदुस्तानी, अरेबिक में। ओके, और बोलते थे उर्मुरी और मुरी। ओके, ये बॉन्ड हुए थे, he was born on 1525 at Jalandhar and died in 1585 Tarbela, Pakistan में। ओके, जालंधर india में बॉन्ड हुए थे और डा-, अ, डेथ हुई इनकी पाकिस्तान तारबेला में। ओके, इनकी रेस्टिंग प्लेस है नॉर्थ वजीरिस्तान एजेंसी, और ये पाश्तो लिटरेचर के और रोशनी मूवमेंट को इन्होंने ही क्या किया, स्प्रेड किया। मैं बात करती हूँ बायजीद अंसारी की। अब बात करेंगे शाह मोहम्मद खौसे। ओके, महमू-, अ, मोहम्मद गौथ सिक्सटीन सेंचुरी के सूफी मास्टर रहे हैं, शतारी ऑर्डर के। ओके, ये म्यूजिशियन रहे हैं, सेंट रहे हैं। इन्होंने लिखा है जवाहिर ए खम्स। ओके, जवाहिर ए खम्स यानी कि खम्स मतलब फाइव ज्वेल, ठीक है।
नूरुद्दीन नूरानी, ये नुंद ऋषि भी कहा जाता है, शेख नूरुद्दीन नूरानी, इनको ऑनरेरी टाइटल दिया था, ठीक है। आलमदेर ए कश्मीर भी है इनका टाइटल, ठीक है। और इन्होंने, ये फाउंडर है ऋषि ऑर्डर के, ओके। तो आज के लिए इतना ही, thank you. If you have any doubt please write down in comment section.